Hello everyone, I hope you are very well. छोटे छोटे स्टोरी के माध्यम से हम आपको english पढ़ना और english समझना सिखाता हूँ। तो चलिए आज का टॉपिक देखते हैं। आज का टॉपिक है अ लेजी बॉय, यानी एक आलसी लड़का। वंस यानी एक बार, देयर वाज अ बॉय, एक लड़का था। He lived with his parents in a small town. He lived वो रहता था, विद हिज पेरेंट अपने माता पिता के साथ, इन अ स्मॉल टाउन एक छोटे से शहर में। हिज नेम वाज कुणाल, उसका नाम था Kunal. His father was a potter. Potter का अर्थ होता है कुम्हार। उसका पिता कौन था? हिज फादर यानी उसका पिता, पॉटर यानी कुम्हार था। He wanted his son to become an officer, यानी उसका पिता चाहता था कि उसका बेटा एक ऑफिसर बने। सो, इसीलिए instead of his low income, कम इनकम के बावजूद या कम इनकम के बजाय, यानी पैसे कम थे उसके बाद भी, he sent him to a good school, उसने अपने बेटे को एक अच्छे स्कूल में भेज दिया, यानी एडमिशन करवा दिया। Kunal was a lazy boy, Kunal बहुत आलसी लड़का था। He did not like to go to school, उसे स्कूल जाना बिल्कुल पसंद नहीं था। He was not interested in studies, उसे पढ़ने में कोई मज़ा नहीं आता था, उन्हें पढ़ने में मज़ा नहीं आता था। He liked to play around in the garden, उसे गार्डन में यानी बगीचा में खेलना बहुत अच्छा लगता था। He very often ran away from the school. Ran away एक फ्रेजल वर्ब है, ठीक है, इसका मतलब होता है भाग आना स्कूल से। प्रायः, ऑफन का मतलब होता है प्रायः, कि वो हमेशा स्कूल जाता और वहाँ से भाग आता। He spent his time in the streets, वो अपना समय कहाँ बिताता? गलियों में, स्ट्रीट मीन्स गलियों में। Often playing with some of his friends, अपने कुछ दोस्तों के साथ खेल करके अपने समय को बिता देता था। हिज पेरेंट्स वर अनहैप्पी, उसके माता पिता उससे नाखुश थे, अनहैप्पी मतलब नाखुश थे। विद हिम उससे। They wanted him to study harder and stand first in the class, उनके माता पिता चाहते थे कि ये मेहनत से पढ़ाई करे और क्लास में फर्स्ट आए। वन मॉर्निंग, एक सुबह, his father sent him to the school, उसके पिता ने उसे स्कूल भेजा। एज पर हिज रूटीन, जैसा उसका स्कूल जाने का समय था उसी समय में। In spite of going to the school, in spite of का अर्थ होता है वहाँ जाने के बजाय या वहाँ जाने के बावजूद वो कहाँ चल गया? He decided to go to the garden, उसने निर्णय लिया, डिसाइडेड मतलब निर्णय लिया कि हम स्कूल नहीं जा करके गार्डन जाएंगे, यानी बगीचा में जाएंगे खेलने के लिए।
It was a bright and sunny morning. आज का दिन बहुत अच्छा था और धूप भी निकल आया था। The birds were singing, जो पक्षियाँ थी वो चहचहा रही थी। Songs and enjoying the day, और गीत गा करके पक्षियाँ अपने दिन का मज़े ले रही थी। Butterflies were flying from one plant to another, enjoying the nectar from the flowers. Butterfly जो थी यानी जो तितलियाँ थी वो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पर जाती, उसका रस चूसता और खाता, मज़े कर रहा था। Kunal was feeling really happy. Feeling मतलब उसको वास्तव में, रियली मीन्स वास्तव, उसे वास्तव में अच्छा महसूस हो रहा था। किसको? कुणाल को। To be away from his school, school से दूर रह करके उन्हें बहुत अच्छा लग रहा था। He was looking the beautiful flies moving from one flower to another. वो देख रहा था इन छोटे-छोटे जीवों को एक जगह से, एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पर जाते हुए। ऐसा देख करके उसे बहुत अच्छा लग रहा था। He saw a bee and went towards it. Bee का अर्थ होता है मधुमक्खी। उसने एक मधुमक्खी देखा और उसकी ओर बढ़ गया। टुवर्ड्स मतलब उसकी ओर। Kunal, dear bee you are so beautiful. Bee से कहता है कि तुम बहुत सुंदर हो। कुणाल कहता है you will you play with me, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? बी मधुमक्खी क्या कहती है? ओह no, I can not play with you, कह रहा कि मैं तुम्हारे साथ नहीं खेल सकता। Kunal, why can't you play with me, तुम मेरे साथ क्यों नहीं खेल सकती? Bee, I am very busy, मैं बहुत व्यस्त हूँ। I have, I have to gather honey. Gather का मतलब होता है जमा करना। हनी, हनी मीन्स शहद। हमें मधु, मधुमक्खी कह रही है कि मुझे शहद जमा करना है, इसीलिए मेरे पास समय नहीं है। Gather honey for the coming winter. Winter मतलब जाड़े का मौसम, जो जाड़े का मौसम आ रहा है उसके लिए मुझे हनी इकट्ठा करना है, शहद इकट्ठा करना है, इसीलिए मेरे पास समय नहीं है, मैं बहुत बिजी हूँ। I have no time to play, मेरे पास कोई समय नहीं है कि मैं खेल सकूँ। Then Kunal saw a small bird. उसके बाद, देन मतलब उसके बाद, कुणाल देखा, सॉ अ स्मॉल बर्ड, एक छोटी सी पक्षी को, with a piece of straw. With a piece of straw का मतलब होता है एक, ए, लकड़ी के एक छोटे से तिनके होते हैं उसके साथ। इन इट्स बिक, बिक का मतलब होता है चोंच। ये जो छोटी सी पक्षी है अपने चोंच में एक स्ट्रॉ लिए हुए हैं। और कौन देख रहा है? कुणाल ने देखा। कुणाल, हे लिटिल बर्ड, उसे कह रहा है बर्ड से कि हे लिटिल बर्ड, लाइक हे छोटे पक्षी, यू आर सो स्वीट, तुम बहुत प्यारी हो।
Will you come and play with me, क्या तुम मेरे साथ आओगे खेलने के लिए? विद मी, मेरे साथ खेलो। लिटिल बर्ड, नो नो, जो छोटे पक्षी है वो कहता है नहीं नहीं। I don't have extra time, कह रहा है मेरे पास एक्स्ट्रा टाइम ही नहीं है, ठीक है, मेरे पास फालतू का वक्त ही नहीं है। I have to make my nest complete as the winter season is coming, कह रहा है कि मुझे अपना नेस्ट बनाना है, यानी घोंसला बनाना है, क्योंकि विंटर सीजन आ रहा है, जाड़े का मौसम। आफ्टर सेइंग दिस, ऐसा कह, कहने के बाद the little bird flew away, वहाँ से उड़ गई, फ्लू अवे यानी वहाँ से उड़ के चली गई। Kunal then saw some ants, उसके बाद कुणाल देखता है कुछ चींटियों को, रनिंग दौड़ रही है, विद ग्रेन्स, किसके साथ? तो अनाज के साथ वो दौड़ रही है। With grains of rice towards the holes, किसकी ओर भाग रही है? राइस के जो दाने हैं उस दाने को लेकर के अपनी होल की ओर दौड़ रही है। टुवर्ड्स मतलब होता है की ओर। Kunal, dear ant come on, कह रहा है कि आओ, कम ऑन मीन्स आओ, stay with me for some time, कह रहा है मेरे साथ कुछ देर रुको। वी शैल प्ले टुगेदर, हम लोग एक साथ खेलेंगे, साथ साथ यानी टुगेदर, साथ साथ खेलेंगे। Ant sorry dear, we have to gather food for our self. Ant कहती है माफ़ करो मुझे, ठीक है, क्योंकि मुझे ज-, भोजन इकट्ठा करना है, किसके लिए? आवर सेल्फ यानी खुद के लिए। Winter is round the corner, round the corner का अर्थ होता है विंटर सीजन नज़दीक है, यानी बहुत ही नज़दीक, ठीक है, इसीलिए मुझे अपने लिए भोजन इकट्ठा करना है। And we don't have even a single minute to play, कह रहा है कि और मेरे पास एक मिनट भी नहीं है जो कि मैं तुम्हारे साथ खेल, मेरे पास एक मिनट भी नहीं है जो कि मैं तुम्हारे साथ खेल सकूं। इफ़ वी प्ले नाउ, यदि मैं अभी खेलता हूँ, वी वुड डाई, हम मर जाएंगे, of hunger in the winter season, और ठंडी में भूखे मर जाएंगे विंटर सीजन, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं खेल सकता। When he was roaming in the garden, जब वो गार्डन में घूम रहा था, रोमिंग मतलब होता है घूमना, घूम रहा था, ही सॉ अ डॉग, उसने एक कुत्ते को देखा। ही डिसाइडेड, उसने निर्णय लिया, टू आस्क द डॉग, चलो कुत्ते से पूछ लेते हैं। Kunal, dear doggy, you are a fine dog, तुम एक बहुत अच्छे कुत्ते हो, please come and play with me, कह रहा है कि कृपया मेरे साथ आओ और मेरे साथ खेलो।
Dog, sorry dear, I have to guard my master's house. मुझे अपने मास्टर के, यानी मास्टर मतलब होता है मालिक, अपने मालिक के घर की रखवाली करनी है। I must run fast otherwise thieves would get into my master's house. यदि मैं तेज़ नहीं भागूँगा तो चोर मेरे मालिक के घर में घुस जाएगा, इसीलिए मेरे पास वक्त नहीं है। Then my master would punish me. यदि चोर घर में घुस जाता है तो मेरा मास्टर मुझे, यानी मेरे मालिक मुझे सजा देगा। पनिश मतलब सजा देना, सजा देगा, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं खेल सकता। देख लिया आपने, कुत्ता भी मना कर दिया, एंट भी मना कर दिया और बी भी मना कर दिया, सब अपने अपने में बिजी है, इसीलिए इसे ध्यान रखिए। Kunal left ashamed and thought that there is no one else idle except him. Kunal महसूस किया बड़ा शर्मिंदगी, क्यों महसूस, इसे शर्मिंदगी महसूस हुआ? एंड थॉट, उसके बाद उसने सोचा that there is no, no one else idle. No else मतलब कोई दूसरा, एल्स का मतलब कोई दूसरा व्यक्ति ऐसा नहीं है जो बेकार बैठा हुआ है, एक हम ही बेकार बैठे हुए हैं, ठीक है। एक्सेप्ट हिम, उसने एक्सेप्ट किया, इस बात को स्वीकार किया कि एक हम ही बेकार बैठे हुए हैं, कोई किसी काम में बिजी नहीं है। लेकिन यहाँ पर हर एक क्रिएचर, जितने भी छोटे से बड़े जीव है, सभी अपने आप में व्यस्त हैं। If the bees, birds and and dogs are so busy, कह रहा है कि यहाँ तक कि जो बी है, बर्ड्स है, एंट है, डॉग है, ये सभी बहुत बिजी है अपने कामों में। Why I am not busy, मैं क्यों नहीं बिजी हूँ। Why I am so lazy, मैं इतना लेजी क्यों हूँ, मैं इतना आलसी क्यों हूँ। Saying so he ran towards the, और ऐसा कहते हुए वो र-, दौड़ पड़ता है, दौड़ पड़ता है किधर, टुवर्ड्स, एक और दौड़ पड़ता है, स्कूल, यानी अपने स्कूल की ओर दौड़ पड़ता है। He had now made up his mind not to waste his time sitting idle, और उसने अपने माइंड मेकअप कर लिया कि अब हम बेकार नहीं बैठेंगे, ठीक है, और मुझे अपना समय बर्बाद नहीं करना है, उसने ऐसा तय कर लिया। देयर आफ्टर, इसके बाद, ही रीड हिज लेसन्स, अपना पढ़ाई शुरू कर दिया, एंड सॉल्व्ड द सम्स, और उसके जो मैथ के सवाल हैं उसे सॉल्व करना शुरू कर दिया, केयरफुली, ध्यान से। He stood first in the class, वो हमेशा क्लास में फर्स्ट आने लगा। Now he was praised by all the teachers in the school, अब उसके जो जितने भी टीचर थे उनका प्रशंसा करने लगा। प्रेज्ड मीन्स प्रशंसा किया, क्यों? क्योंकि जो बच्चा पहले आलसी था अब वो पढ़ने में मन लगा दिया कि कितना बदलाव आ गया उसमें, इसीलिए जितने भी टीचर थे वो उनके प्रशंसा करने लगा।
His parents felt proud, उसके जो माता पिता थे उन्हें गर्व होता था कि अब हमारा बच्चा सुधर गया, पढ़ने लगा है। ऑफ हिज अचीवमेंट्स, उसके अचीवमेंट पर उसे बहुत अच्छा लगा। अचीवमेंट मतलब उपलब्धि, ठीक है। लेटर, बाद में, ही प्रोग्रेस्ड, प्रोग्रेस्ड मतलब उन्नति किया, इन हिज लाइफ, अपने जीवन में उन्नति किया, and become an army officer, और उसके बाद वो बन गया एक army officer. That's all, thank you very much. आपको ये स्टोरी कैसी लगी और आपने इससे क्या सीखा हमें ज़रूर बताइए। Thank you very much.